स्टार परफॉर्मर है Shriram Finance, आठ परसेंट ऊपर इस समय ये काउंटर ट्रेड कर रहा है। अभी एलजी बता भी रहे थे पोजिशनली क्यों उन्हें ये पसंद भी आ रहा है काउंटर। क्या कुछ निकल कर आया है कल की कॉन कॉल में, क्या कहना है मैनेजमेंट का आगे के व्यू को लेकर, ब्रोकरेजेस का क्या लक्ष्य बन रहा है, ये सारी डिटेल्स एक बार वरुण से भी जानी जाए। वरुण बताइए डिटेल्स में क्या कुछ निकल कर आया इसके।
तो दीप, कल बाजार बंद होने के समय थोड़ी देर पहले रिजल्ट्स आए थे। रिजल्ट्स अच्छे थे, हमने टॉप लाइन बॉटम लाइन सब देखा था, लेकिन जो इंटरनल्स थे वो भी काफ़ी अच्छे थे। खासकर नेट इंटरेस्ट मार्जिन में अगर आप देखेंगे तो 60 बेसिस पॉइंट के आसपास की बढ़ोतरी है, 8.9% पे आया है और डिसबर्समेंट 34% बढ़ा, एयूएम 20% के आसपास बढ़ा है। और अब देखिए, एक सेगमेंट था जिसको लेके दिक्कतें थी, जो लोग थोड़े स्केप्टिकल थे उस सेगमेंट को लेके, वो था पर्सनल लोन का सेगमेंट। और इस कंपनी से जब पूछा गया कि पर्सनल लोन के सेगमेंट में क्योंकि अक्रॉस दिक्कतें देखने मिल रही है तो आपकी कंपनी में किस तरह का हाल है, तो इस कंपनी ने साफ कहा कि पर्सनल लोन जो है इनका डायरेक्ट सेलिंग नहीं है, यानी कि डायरेक्ट ये ओपन मार्केट में जाके नहीं बेचते, बल्कि एक सेकेंडरी प्रोडक्ट है जिसकी एक क्रॉस सेलिंग करते हैं। यानी कि आप एग्जाम्पल लीजिएगा कि आपने कोई कार ली है या बाइक लिया है इनसे और उसके ऊपर आपने फाइनेंसिंग की है और उसके ऊपर जो क्रॉस सेलिंग पर्सनल लोन है वो ये करते हैं, तो ऑटोमेटिकली जो आपके पर्सनल लोन अनसिक्योर्ड रहते हैं वो सिक्योर्ड हो जाते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा फायदा इस कंपनी को है और आगे चल के अपने पर्सनल लोन को एक कैप भी करके रखेंगे, ये इन्होंने कहा है। दूसरा, लोन ग्रोथ, लोन ग्रोथ का गाइडेंस इनका पहले 15 से अठारह परसेंट, पंद्रह परसेंट का था, उसको अब बढ़ा के 18 से 20% का इन्होंने कर दिया है। नेट इंटरेस्ट मार्जिन में इन्होंने कहा कि आने वाले क्वार्टर में, अगले क्वार्टर में थोड़ा मॉडरेशन होगा, लेकिन 8.5 से 9% के आसपास का नेट इंटरेस्ट मार्जिन का जो गाइडेंस है वो इन्होंने कर दिया, पहले केवल 8.5% के आसपास का था। यानी कि अपनी लोन और नेट इंटरेस्ट मार्जिन दोनों के गाइडेंस जो है उसको इन्होंने बढ़ाया है। वहीं कंपनी का कहना है, मतलब ब्रोकरेज हाउसेस का कहना है कि आगे चल के क्रॉस सेलिंग के काफ़ी चांसेस है और खासकर एमएसएमई और गोल्ड लोन, ये दो सेगमेंट है जहां पे इस कंपनी को काफ़ी बेहतरीन ग्रोथ मिल सकती है because of distribution. F Y twenty four से 26 के लिए ईपीएस अनुमान में ब्रोकरेज हाउसेस ने 6 से 10% के आसपास की बढ़ोतरी की है और जेफरीज और एचएसबीसी दोनों ने लक्ष्य बढ़ा दिए हैं। अब तेईस सौ रुपए के लक्ष्य जो है ये दोनों ब्रोकरेज हाउसेस दे रहे हैं, कह रहे हैं वैल्यूएशंस भी अच्छे हैं। तो ये तमाम वो रीजंस है जिसकी वजह से स्टॉक में अच्छी तेजी है।
हम्म कमेंट्री तो बढ़िया आई है सर।
बढ़िया तेजी बनती दिख रही है और कमेंट्री भी बहुत स्ट्रॉन्ग है और रीजंस जो सारे वरुण ने बताए वो आपको दिख रहे हैं मजबूत। आइए।